हमने आपको संगम नगरी इलाबाद की तस्वीरें भी दिखाई और आम जनता की आवाज को भी सुनाया अब राजधानी लटनों के लोगों की क्या कुछ राय है लोग क्या कुछ प्रतिक्या दे रहे हैं अपनी राय ब्रेंड अकलेश और ब्रेंड राहुल को लेकर ये भी क्या आपको सुनाते हैं यूथ के लिए और डाइनमिक सोच है उनकी पढ़्यावरान के लिए सोच है लखनों के लिए मेट्रो और जनिस्वर्मिस पार्क जो एस्या लेविल का पार्क बनाया उन्होंने टेंस के तर्ज पे घूमती नदी को बना रहे हैं इतना फूसूरत क कर रहे हैं कि लखनो की पहचान अख्लेश यादो के रूप मेरे जाब से अख्लेश यादो को मैं वोड करूंगा और अख्लेश यादो का जो है यूद्यत्य निर्थ्यतु है और उन्होंने पूरे यूपी में सबसे ज्ज्यादा डिवल्लप्रमेंट किया हैं उनकी सरकार में फॉर इक्जेंपल अगर सबसे पहले बाद लखनौ मेट्रो लेके आ रहे हैं यूपी में फस्ट टाइम उसके अलावा जो है जनेस्वर मिस्टर पार्क नो ने बनवाया है और उसके अलावा जो है चाहे कानपूर हो चाहे बनारस हो लखनौ हो सारे सहरों को उन्होंने र ऊनके र特वे माल्स काहएं है और हमारे यूपी में उन्होंने अब सिर्फ आओं के लिए रहुल गांदी और मुझे वो जादा पसंद है क्योंकि उन्होंने अभी तक जितने भी प्रॉमिसेज लिये हैं वो कही न कई फुल्फिल किये हैं रहुल गांदी को कोई अनुभाव नहीं है राजनीती का लेकि इनको अखलेश यादो मुखमंत्री रह चुके हैं सरकार में और उन्हें काम का अनुभाव है और उनका काम देखता भी है तो इन दोनों में अगर तुल्ला करना हो तो मैं अखलेश को चुनूँगा चादा रहुल गांदी और अखलेश यादो में हमें अखलेश पसंद है क्योंकि उन्होंने पांच वर्सों में जो अपनी सरकार चलाई है वो काफी हद तक सफल रहा है और जो समाजवाद की विचायधारा लेकि वो चलते हैं उनकी जो आइडियोलोजी उनके पार्टी की उसमें क काफी हद तक वो सफल रहा है हम सफृत कि הסवरैश पांच पर यह दोनों ही युवा है ने जनता ने मौक को वह भी दिया था दू बार उनके पास एक अच्छी opportunity थी देश को दिखाने की कि वो एक प्रथिभावान नेता हैं पर उन्होंने दोनों बारी बैक अप कर लिया कभी भी ना उन्होंने कॉंग्रेस उपाध्यक्ष के छवी से कभी बाहर राके कभी एक जनता के लीडर नहीं बने सर्वेंट लीडर नहीं बने यह कही ना कि कमी है राहूल गांदी की अखिलेश यादव ने यूपी क के लिए बहुत कुछ किया है अभी राहूल गांदी अपने आपको स्टैबलिश कर रहे हैं और जैसी जैसे साफ से उनकी लोग सभाव स्पीचर है उससाफ से तो अच्छे नहीं है